प्रिय मित्रों, शिवलिंग पर बने त्रिपुंड यानी कि तीन आरी रेखाओं का क्या है रहस्य? और संतजन जो होते हैं मस्तक पर त्रिपुंड तिलक क्यों लगाते हैं, इसी के बारे में हम बताएँगे। प्रायः साधु संत और विभिन्न धर्मों के मानने वाले संत माथे पर अलग अलग तरह के तिलक लगाते हैं। तिलक जो है विभिन्न संप्रदाय, अखाड़ों और पंथों की पहचान होती है। हिंदू धर्म में संतों के जितने मत, पंथ और संप्रदाय हैं, उन सब के तिलक भी अलग अलग हैं। अपने अपने इष्ट के अनुसार लोग तरह तरह के तिलक लगाते हैं। शैव परंपरा के जो लोग हैं, जो भगवान भोलेनाथ के भक्त हैं, वो त्रिपुंड लगाते हैं। भगवान शिव के मस्तक पर और शिवलिंग पर सफ़ेद चंदन या भस्म से लगाई गई तीन आरी रेखाएँ त्रिपुंड कहलाती है। ये भगवान शिव के श्रृंगार का हिस्सा है। शैव परंपरा में शैव सन्यासी ललाट पर चंदन या भस्म से तीन आरी रेखा त्रिपुंड बनाते हैं। एक बार सनत कुमार ने भगवान कालाग्नि रुद्र से पूछा कि त्रिपुंड कितना बड़ा होना चाहिए, कैसे लगाना चाहिए और त्रिपुंड की तीन रेखाओं का रहस्य क्या है? तो भगवान कालाग्नि रुद्र बोले कि बीच की तीन अंगुलियों से भस्म लेकर भक्तिपूर्वक ललाट में त्रिपुंड लगाना चाहिए। ललाट से लेकर और नेत्र पर्यंत और मस्तक से लेकर भौहों तक त्रिपुंड लगाया जाता है। त्रिपुंड जो बाएँ नेत्र से दाएँ नेत्र तक ही लंबा होना चाहिए। त्रिपुंड की रेखाएँ बहुत लंबी होने पर तप को और छोटी होने पर आयु को कम करती है। भस्म मध्यान्ह से पहले जल मिलाकर मध्यान्ह में चंदन मिलाकर और, और सायंकाल सूखी भस्म ही त्रिपुंड रूप में लगाना चाहिए। त्रिपुंड की तीन आरी का आखिर में रहस्य क्या है? त्रिपुंड की तीन रेखाओं में प्रत्येक के नौ नौ देवता हैं जो सभी में सभी अंगों में स्थित हैं। पहली रेखा में ग्राहपत्य अग्नि, प्रणव का प्रथम अक्षर आकार, रजोगुण, पृथ्वी, धर्म, क्रियाशक्ति, ऋग्वेद, प्रातःकालीन हवन और महादेव, ये त्रिपुंड की प्रथम रेखा के नौ देवता हैं। दूसरी रेखा दूसरी रेखा में दक्षिणाग्नि, प्रणव का दूसरा अक्षर उकार, सत्वगुण, आकाश, अंतरात्मा, इच्छा शक्ति, यजुर्वेद, मध्यान्ह के हवन और महेश्वर, ये दूसरी रेखा के नौ देवता हैं। तीसरी रेखा के आह्वानीय अग्नि, प्रणव का तीसरा अक्षर मकार, तमोगुण, स्वर्गलोक, परमात्मा, ज्ञान शक्ति, सामवेद, तीसरे हवन और शिव, ये तीसरी रेखा के नौ देवता है। शरीर के बत्तीस, सोलह, आठ या पाँच स्थानों पर त्रिपुंड लगाया जाता है। त्रिपुंड लगाने के बत्तीस स्थान मस्तक, ललाट, दोनों कान, दोनों नेत्र, दोनों नाक, मुख, कंठ, दोनों हाथ, दोनों केहनी, दोनों कलाई, हृदय, दोनों पार्श्वभाग, नाभि, दोनों अंडकोश, दोनों उरु, दोनों गुल्फ, दोनों घुटनों, दोनों पिंडली और दोनों पैर। और त्रिपुंड लगाने के सोलह स्थान जो हैं उसमें मस्तक, ललाट, कंठ, दोनों कंधों, दोनों भुजाओं, दोनों कोहनी, दोनों कलाई, हृदय, नाभि, दोनों पसलियों तथा पृष्ठ भाग में। त्रिपुंड लगाने के आठ स्थान में गुह्य स्थान, ललाट, दोनों कान, दोनों कंधे, हृदय और नाभि में। त्रिपुंड लगाने के पांच स्थान है मस्तक, दोनों भुजाएं, हृदय और नाभि। इन संपूर्ण अंगों में स्थान देवता बताए गए हैं, उनका नाम लेकर त्रिपुंड धारण करना चाहिए। त्रिपुंड धारण करने का क्या फल है? संत जनों का मत है कि इस प्रकार जो कोई भी मनुष्य भस्म का त्रिपुंड करता है वह छोटे बड़े सभी पापों से मुक्त होकर परम पवित्र हो जाता है। उसे सब तीर्थों में स्नान का फल मिल जाता है। त्रिपुंड भोग और मोक्ष को देने वाला है। वह सभी रुद्र मंत्रों को जपने का अधिकारी होता है और वह सब भोगों को भोगता है और मृत्यु के बाद शिव सायुज्य मुक्ति प्राप्त करता है, उसे पुनर्जन्म नहीं लेना पड़ता है। और गौरी शंकर तिलक, कुछ शिव भक्त शिव जी का त्रिपुंड लगाकर उसके बीच में माता गौरी के लिए रोली का बिंदु लगाते हैं, इसे वे एक गौरी शंकर का स्वरूप मानते हैं। गौरी शंकर के उपासकों में भी कोई पहले बिंदु लगाकर फिर त्रिपुंड लगाते हैं, तो कुछ पहले त्रिपुंड लगाकर फिर बिंदु लगाते हैं। जो केवल भगवती के उपासक हैं वे केवल लाल बिंदु का ही तिलक लगाते हैं। और शैव परंपरा में अघोरी, कापालिक, तांत्रिक जैसे पंथ बदल जाने पर तिलक लगाने का तरीका भी बदल जाता है। तो बोलिए हर हर महादेव, जय शिव शंभू।